Welcome everyone, welcome to my YouTube channel Zero Association. तो आज हम एक बहुत important topic workability of concrete पर बात करने वाले हैं। ये वीडियो कॉम्पिटिटिव एग्जाम और आरजीपीवी एग्जाम दोनों के लिए सिमिलर इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि Workability of Concrete ऑब्वियस सी बात है सब जगह सेम ही रहेगा। ठीक है, तो Workability of Concrete की अगर मैं बात करूं तो नाम से ही जैसा आपको पता चल रहा है Workability, Workability का मतलब ये होता है काम करने लायक। ठीक है, वर्केबल, काम करने लायक। तो ऑब्वियस सी बात है कि Concrete हमारे काम करने लायक है या नहीं है ये। तो Workability जो है ये हमारे इंडियन स्टैंडर्ड कोड IS का नंबर जो है वो है 1199। IS 1199 में इसका, इसको डिफाइन किया गया है। इंडियन स्टैंडर्ड कोड 1199 नंबर में इसको डिफाइन किया गया। तो Workability की अगर मैं बात करूं तो Workability आपको क्या कहलाता है कि this is defined as the ease with which concrete can be compacted fully without segregating and bleeding. तो इसका मतलब ये होता है कि Concrete काम का आपके कब होगा, जब उसमें पानी की मात्रा ठीक होगी, या फिर जो भी हम उसमें, अ, मटेरियल मिलाते हैं Concrete में क्या क्या होता है, सीमेंट, सैंड, एग्रीगेट, वाटर। ठीक है, इनकी मात्रा अप्रोप्रिएट होगी। अगर पानी कम हो गया यानी कि सूखा हो गया, वो कहलाता है सेग्रीगेशन। ब्लीडिंग मतलब पानी बहुत ज्यादा हो जाना, ब्लीडिंग मतलब क्या, खून बह जाना। तो पानी जब ज्यादा मिला दोगे तो ऑब्वियस सी बात है वो बहने लगेगा। तो ये ना हो तो ऐसे Concrete को हम कहेंगे वर्केबल Concrete. तो जो Concrete हमारे काम का होगा that is called workable concrete, कि जिसमें हम काम कर सकें। ठीक है, ऐसा नहीं है कि बहुत ही गीला है, आप ऊपर से डाले इधर बह गया उधर बह रहा है। सेग्रीगेटिंग मतलब इतना टाइट है वो Concrete कि आप जहां पर प्लेस करने जा रहे हो वहां पर आप रख रहे हो तो वो अंदर तक पहुंच ही नहीं पा रहा है, ऊपर ही एक लेयर बना दे रहा है। तो ऐसा Workability इसको हम कहते हैं। अब इसका एक और डेफिनेशन है, it can be also defined as the amount of internal work required to fully compact the concrete optimum density. उसको हम कॉम्पैक्ट कर पाए ऑप्टिमम डेंसिटी पर, मतलब अच्छे से उसको प्लेस कर पाए। ठीक है, तो ये कहलाता है com-, uh, workability of concrete. अब ऑब्वियस सी बात है इसको कुछ कुछ फैक्टर्स हैं जो इसको अफेक्ट करते हैं Workability of Concrete को, वो हमको समझने हैं। बस वीडियो चुपचाप देखिएगा, बहुत ज्यादा टफ है नहीं, आपको बहुत ज्यादा कुछ ऐसा रॉकेट साइंस इसमें नहीं है, आपको आराम से समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहला फैक्टर जो है that is water cement ratio. Water cement ratio तो आपको नाम से ही पता चल रहा है हमको किसका रेशियो निकालना है, वाटर और सीमेंट का।
ठीक है, वाटर और सीमेंट का। अब कॉमन सेंस से बताओ, सीमेंट और वाटर मिलाना है, पानी बहुत कम मिलाओगे तो सीमेंट सूखा रह जाएगा, सीमेंट सूखा रह जाएगा, इसके मतलब वो वर्केबल नहीं होगा, ठीक है। और वाटर अगर हम बढ़ाएँगे तो जैसे जैसे एक लिमिट तक, लेकिन ये ध्यान रखिएगा ब्लीडिंग नहीं होनी चाहिए, डेफिनेशन में ही लिखा है ब्लीडिंग नहीं होनी चाहिए। वाटर हम बढ़ाते जाएँगे उसकी Workability बढ़ती जाएगी, मतलब अगर वाटर ज्यादा है किसी सीमेंट में तो अगर हम ऊपर से उस सीमेंट को डालेंगे तो वो नीचे तक आसानी से पहुँच पाएगा। तो इसका मतलब ये है कि अगर वाटर सीमेंट रेशियो हम बढ़ाएँगे तो Workability भी बढ़ेगी, Workability भी बढ़ेगी, ठीक है, Workability भी बढ़ेगी। क्यों? पानी की मात्रा ज्यादा होगी सीमेंट में या फिर Concrete में तो वो अच्छे तरीके से जगहों तक पहुँच पाएगा, ठीक है। समझ में आ गया वाटर सीमेंट रेशियो। सेकंड, दूसरा, अगर मैं इसी का बात करूँ तो aggregate, aggregate and cement ratio. अब यहाँ पर ध्यान समझिए कि एग्रीगेट सीमेंट रेशियो मतलब एग्रीगेट अपॉन सीमेंट। अब समझना है यहाँ पे एग्रीगेट और सीमेंट, एग्रीगेट मतलब गिट्टी जिसको हम लोकल भाषा में बोलते हैं। अब ध्यान से देखो, मान के चलो ये दो हमारे पास बीकर है या कंटेनर है, जो भी आप मान के चलो ये दो कंटेनर है। अब इसमें हमने सीमेंट डाला है वन के जी, ठीक है, वन के जी सीमेंट डाला है दोनों में, ठीक है, वन के जी सीमेंट। सीमेंट की मात्रा कांस्टेंट हमने कर दी। अब मान के, अब एग्रीगेट हम डालेंगे। अगर एग्रीगेट की मात्रा आप बढ़ा दोगे, गिट्टी बढ़ा दोगे, ठीक है, गिट्टी आप बढ़ा दोगे, सीमेंट कम है, तो सीमेंट कम है गिट्टी ज्यादा है, इसका मतलब क्या है, गिट्टी पूरी तरीके से सीमेंट उस पर लपट नहीं पाएगा। सिंपल भाषा में अगर मैं बताऊँ तो गिट्टी में पूरी तरीके से सीमेंट नहीं लगेगा, सीमेंट नहीं लगेगा मतलब वो चिपक नहीं पाएगा आपस में। अगर वो चिपक नहीं पाएगा तो Workability तो घट जाएगी ना, वो आपस में छूटने लगेगा, दूर होने लगेगा। तो वही अगर एग्रीगेट की मात्रा हमने बढ़ा दी और सीमेंट में, तो Workability जो है, Workability वो कम हो जाएगी। क्यों कम हो जाएगी? क्योंकि गिट्टी की मात्रा ज्यादा हो जाएगी, सीमेंट कम रहेगा। सीमेंट क्या करता है, चिपकाता है आपस में, वो चिपका पाएगा नहीं, है ना, तो इसलिए वर्केबल Concrete बचेगा नहीं, वो सूखा सूखा सा रह जाएगा, गिट्टी अलग जा रही, सीमेंट अलग जा रहा है, ठीक है। Now the next point is third, water cement ratio, aggregate cement ratio आपने दे लिया। अब साइज ऑफ एग्रीगेट, Size of aggregate. अब दो तरह के साइज हो सकते हैं एग्रीगेट में। नंबर वन बिगर साइज और दूसरा हो सकता है स्मॉल साइज के। ठीक है, अब समझिएगा, आपके पास मान के चलिए दो कंटेनर हैं, फिर से एक कंटेनर ये है, दूसरा कंटेनर ये है। इसमें आपके पास बड़े-बड़े एग्रीगेट है, ठीक, इसमें आपके पास छोटे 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 से एग्रीगेट है, ठीक है, ऐसे ऐसे छोटे छोटे से एग्रीगेट है, मतलब गिट्टियाँ हैं, एक में बड़ी हैं एक में छोटी हैं, ऐसा मान के चलिए। ठीक है, अब जब हम इनका सरफेस एरिया निकालेंगे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है कि Concrete को तो उसके सरफेस पे ही चिपकना है या सीमेंट को उसके सरफेस पे ही चिपकना है, तो अगर सरफेस एरिया हम निकालेंगे दोनों का, तो आपको पता है जो बिगर साइज का है उसका सरफेस एरिया कम होता है और जो छोटे-छोटे साइज का है उसका सरफेस एरिया ज्यादा होता है। तो जो छो-, सेम अगर वॉल्यूम रखते हैं हम, सेम वॉल्यूम के लिए बड़े साइज का सरफेस एरिया कम होता है और सेम वॉल्यूम के लिए छोटे साइज का सरफेस एरिया ज्यादा होता है। अब ऑब्वियस सी बात है अगर सरफेस एरिया ज्यादा हो गया तो सीमेंट चिपकने के लिए ज्यादा सीमेंट की जरूरत पड़ेगी। जब ज्यादा सीमेंट की जरूरत पड़ेगी तो जिसमें सरफेस एरिया कम है वो ज्यादा वर्केबल होगा, जिसमें सरफेस एरिया ज्यादा है वो कम वर्केबल होगा। समझ में आया? Workability उल्टा हो जाएगी क्योंकि सरफेस एरिया ज्यादा है, सीमेंट कम है, वो पूरे पे चिपक नहीं पाएगा। ठीक है, तो बिगर साइज का यहां पर मैं लिख देता हूं सरफेस एरिया कम है और इसका सरफेस एरिया ज्यादा है, तो उल्टा क्या हो जाएगा, Workability, Workability इसकी ज्यादा होगी। क्यों? क्योंकि सरफेस एरिया कम है तो सीमेंट अच्छे से चिपक जाएगा। और उल्टा अगर बात करूं तो यहां पर Workability कम होगी। समझ गए? क्लियर? तो आगे बढ़ते हैं। ये तीन पॉइंट आपको I think clear हो गया। कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए। Now the fourth point, now the fourth point is time of transition, time to ट्रांजिशन, उसको एक जगह से दूसरे ले जाने में कितना टाइम लगता है, एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में। तो अगर आपको पता है कि जो workability होती है, अब क्या होता है, सीमेंट जो होता है अपना इनिशियल सेटलिंग टाइम 30 मिनट होता है। तो अगर आपने टाइम बढ़ाया तो सीमेंट सेटल होना स्टार्ट हो जाएगा, तो workability घट जाएगी। इसलिए एक समय तक ही सीमेंट को जहां पर प्लेस करना है वहां ले जाकर लगा दो। अगर आपने पता चला सीमेंट बनाया, Concrete बनाया बढ़िया सीमेंट उमेंट मिला के, और मजदूर चले गए खाना खाने, एक घ-, आधा घंटा खाना खाए, फिर एक घंटा आराम किए, उसके बाद अगर वो Concrete को ले जाकर कहीं लगाएंगे, वो Concrete की workability कम हो जाएगी, और वो हो सकता है ज़्यादा टाइम लग गया तो वो फिर किसी काम का भी नहीं रहे, ठीक है। तो वो वर्केबल नहीं रहेगा, वो हमारे काम का नहीं रहेगा, that is called workability. Next point is fifth, shape of aggregate. Shape of aggregate. अब एग्रीगेट के साइज क्या-क्या हो सकते हैं? पहला साइज जो है that is round aggregate, गिट्टी की बात कर रहा हूं मैं। तो या तो गिट्टी गोल होगी या तो एंगुलर शेप की होगी। अब ध्यान समझिए यहां पर, अगर राउंड है मतलब बिल्कुल ऐसे गोल गोल है, ठीक है। अब यहीं पर अगर गिट्टी इस साइज की है, इस टाइप ऐसे है एंगुलर शेप में, मान लो ऐसी गिट्टी है। अब आप खुद देखिए इसका सरफेस एरिया ज्यादा है कि इसका सरफेस एरिया, तो ऑब्वियस सी बात है, ऑब्वियस सी बात है सरफेस एरिया और इसका भी सरफेस एरिया की अगर बात करें तो किसका ज्यादा है, दिख ही रहा है, नीचे वाले का ज्यादा है और इसका कम है। तो जिसका सरफेस एरिया कम हुआ उसकी workability ज्यादा हुई, workability ज्यादा और इसकी workability कम। क्यों कम या ज्यादा? क्यों? क्योंकि इसका सरफेस एरिया ज्यादा है, मतलब इसके पूरे सरफेस को कवर करने के लिए सीमेंट की ज्यादा मात्रा की जरूरत पड़ेगी और उसके कम सीमेंट की मात्रा पड़ेगी, और मात्रा अगर सेम है तो ठीक है, हम सरफेस एरिया कम वाला राउंड शेप वाला का workability ज्यादा होगी, ठीक है। Now the next point, sixth point, sixth point है texture of, texture of aggregate. अब ऑब्वियस सी बात है, aggregate. अब ऑब्वियस सी बात है कि टेक्सचर कौन-कौन से होते हैं, दो टाइप के टेक्सचर हो सकते हैं। नंबर वन रफ टेक्सचर, है ना, रफ टेक्सचर हो सकता है, and the second one is smooth. और फिर वही कहानी आ जाएगी, जिसका रफ टेक्सचर होगा, जो ऐसा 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 टेढ़ा मेढ़ा सा होगा, उसका सरफेस एरिया ज्यादा होगा, सरफेस एरिया ज्यादा होगा और उसकी Workability कम होगी, Workability कम। और स्मूथ सरफेस की सरफेस एरिया कम होगी और Workability ज्यादा होगी। समझ गए? गिट्टी पे आसानी से सीमेंट पूरा चिपक जाएगा, सरफेस एरिया कम होगा तो, ठीक है। Next seventh point, grading of aggregate. Grading of aggregate. Grading का मतलब देखो ध्यान से, ग्रेडिंग का मतलब होता है, पहला होता है, एक होते हैं well graded, well graded, well graded मतलब अच्छे से छने हुए, कि ऐसा नहीं है कि कहीं बड़े गिट्टी हैं, कहीं छोटी गिट्टी है, कहीं बहुत ही छोटी गिट्टी है, ऐसा नहीं। इसको कहते हैं वेल ग्रेडेड, जिसमें समान साइज की गिट्टियां होती हैं, that is called well graded. और second is poorly graded. Poorly graded मतलब जिसमें पता चला इतनी बड़ी भी है, इतनी बड़ी भी है, इतनी बड़ी भी है, छोटी भी है, टेढ़ी मेढ़ी कैसी भी गिट्टी है, that is called poorly graded. तो ऑब्वियस सी बात है वही कॉन्सेप्ट आएगा कि जो वेल ग्रेडेड हैं, जो वेल ग्रेडेड हैं उसमें क्या होगा, सेम साइज के हैं तो सेम साइज के हैं तो उनमें जो खाली जगह बचने की संभावना है वो बहुत कम है, बहुत कम है। तो यहां पर जो वॉइड्स हैं, वॉइड्स का मतलब क्या होता है, खाली जगह, तो यहां पर वॉइड्स कम होंगे, वॉइड्स कम होंगे क्योंकि वो वेल ग्रेडेड हैं। और यहां पर वॉइड्स जो होंगे या जो खाली जगह है वो ज्यादा होगी, और खाली जगह अगर ज्यादा हुई तो उसको भरने के लिए क्या आएगी, सीमेंट भरना पड़ेगा। Concrete की जगह, Concrete में जो सीमेंट वाला पार्ट है वो उस जगह को भरेगा, तो उसको भरने के लिए ज्यादा चाहिए होगा, तो Workability इसकी बढ़ जाएगी, Workability इसकी ज्यादा होगी और इसकी Workability कम होगी।
ठीक है, इसकी Workability कम होगी, समझ गए। ठीक है, poorly graded. Then next is eighth point is admixture. इसको थोड़ा ध्यान समझिएगा। एडमिक्सचर्स क्या होते हैं? एडमिक्सचर्स अलग-अलग टाइप के होते हैं। तो यहां पर मैं आपको कुछ एडमिक्सचर्स बता देता हूं कि एडमिक्सचर में मेनली क्या होते हैं, हम air entering agent. Air entering agent का मतलब क्या होता है, वो एजेंट जो हवा को अंदर Concrete के जाने दे, एयर एंटरिंग एजेंट। वो क्या-क्या हो सकते हैं, वो जिंक हो सकता है, वो एल्युमिनियम पाउडर हो सकता है, इनको हम मिलाते हैं Concrete में, है ना। Then आपका नेचुरल वुड रेजिन हो सकता है, then animal and vegetable fatty acid, ठीक है, ये हो सकते हैं। ये क्या कहलाते हैं हमारे, आ, ये वो हैं जो एयर, एयर एंटरिंग एजेंट होते हैं, जो हवा को अंदर जाने देंगे। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर आपके Concrete के अंदर हवा चली गई तो वो क्या करेगी, अंदर वॉइड्स जनरेट कर देगी, मतलब पोर्स, खाली जगह जनरेट कर देगी। तो खाली जगह अगर जनरेट कर देती है तो उससे क्या होता है, Concrete वर्केबल तो हो जाता है, Concrete Workability इससे बढ़ जाती है। ये ध्यान रखिएगा कि इससे Workability तो बढ़ जाती है, बट इससे Concrete की स्ट्रेंथ घट जाती है। अब आप खुद सोच के देखो, आपके पास Concrete का ब्लॉक है, उसमें अंदर खोखली जगह है, खोखली जगहें हैं, क्यों? क्योंकि एयर एंटर हो चुकी है और अंदर बबल्स बन गए हैं। अब अंदर अगर बबल्स बन चुके हैं तो वर्केबल तो है, क्योंकि वो आसानी से आराम से जा रहा है, हवा का पास वास हो रहा है, Workability तो बढ़िया है, काम का हमारे है, लेकिन उसकी स्ट्रेंथ घट गई है, तो इससे हमारे स्ट्रेंथ घट जाते हैं। तो ये बेसिकली था। इसके बाद Workability टेस्ट करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, तो इसके नेक्स्ट लेक्चर में मैं एक एक तरीके को डिस्कस करूंगा और वो आपको समझा दूंगा। बहुत ज़्यादा टफ नहीं होता है, आराम से पढ़ो तो बढ़िया होगा, ठीक है। तो ये Workability के बारे में था, इसको बहुत अच्छे से नोट्स बना लो और ध्यान रखो सारे पॉइंट्स को, आसानी से आप अगर समझ गए होगे तो हो जाएगा, ठीक है। कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट करके बताना। Good bye.